अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब अपना काम बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे घरों में। सो, आज हम लोग जो प्रैक्टिस करेंगे वो इंटरनेशनल सिस्टम ही है लेकिन कल हम लोगों ने नंबर्स को वर्ड्स में लिखा था और आज हम उसका रिवर्स करेंगे वर्ड्स को नंबर्स में लिखेंगे। आ, मैंने आप लोगों को पहले भी जब मैं हम ये यूनिट कर रहे थे मैंने आपको तब भी कहा था कि जब आप लोगों ने वर्ड्स को नंबर्स में लिखना होता है तो आपने बहुत केयरफुली हर हाउस को कंप्लीट करना होता है क्योंकि अगर आप किसी भी हाउस का कोई रूम छोड़ देंगे तो आपका जो आप लोगों ने नंबर्स लिखे होंगे वो ठीक नहीं होंगे। सो, इसके लिए मैंने आपको बताया था कि अगर आप लोग प्लेस वैल्यू चार्ट पहले बना लें तो आप लोगों के लिए फिर थोड़ी आसानी हो जाती है, आपकी गलती के चांस बहुत ही कम रह जाते हैं। और प्लेस वैल्यू चार्ट के लिए आपको पूरे हाउसेज़ के नेम पता होने चाहिए, जैसे ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand, million, ten million, hundred million, billion. तो हम लोगों ने टोटल फोर हाउसेज़ पढ़े हुए हैं और जिनमें से थ्री हाउसेज़ के थ्री रूम्स हैं, जबकि जो बिलियन वाला है उसका हमने सिर्फ एक ही रूम पढ़ा है। सो, अगर तो आपने प्लेस वैल्यू चार्ट बनाना है तो वो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है, आपकी गलती कम से कम होगी। अगर आपने उसके बग़ैर काम करना है तो फिर आपने ये बहुत ध्यान रखना है कि आपके सारे जो हाउसेज़ हैं वो पूरे हो गए हैं, हर हाउस का हर रूम आपने सही लिखा है या नहीं लिखा। तो मैं आपको दोनों तरह से ये एग्जाम्पल्स बता देती हूँ। अब जैसे देखें 200 मिलियन, 200 मिलियन में हमारे पास जो प्लेस वैल्यू जो चार्ट है उसके अंदर 100 मिलियन तक हम गए हैं, लेकिन उसके बाद अगर आप देखें थाउजेंड वाले हाउस में कोई नंबर नहीं है, वंस वाले हाउस में कोई नंबर नहीं है, सिर्फ 100 मिलियन उन्होंने आपको दिया है। तो 100 मिलियन ये क्या हो गया, 200 मिलियन। बाकी वाले जितने भी हाउस हैं उनमें हमने क्या लिखना है, ज़ीरो। ये तो चलें एक आसान था। नेक्स्ट है हमारे पास 800।
मिलियन। अब इसके अंदर अगेन उन्होंने हमें सिर्फ मिलियन वाला हाउस दिया हुआ है, बाकी कोई हाउस वर्ड्स में नहीं है, तो उनमें हमने क्या लिखना है, ज़ीरोस। तो 840 million, million, 10 million, 100 million, 840 million. तो जो थाउजेंड्स वाला हाउस है उसमें ज़ीरोस और वंस वाले में भी हम ज़ीरो लिख देंगे। ठीक, नेक्स्ट है हमारे पास 2 बिलियन 500,000। अब देखें इसमें दो हाउस उन्होंने हमें दिए हुए हैं, एक बिलियन वाला हाउस दिया हुआ है, एक थाउजेंड्स वाला हाउस दिया हुआ है, थाउजेंड। ना उन्होंने हमें मिलियन वाला हाउस दिया हुआ है, ना उन्होंने हमें वंस वाला हाउस दिया हुआ है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो मिलियन वाला हाउस है और जो वंस वाला हाउस है वहाँ पे हमने ज़ीरोज़ लगाने हैं और बाकी इनको, इनकी जो प्लेस है उसको हमने फिल करना है। कैसे स्टार्ट करेंगे? 2 बिलियन, मिलियन हमें उन्होंने नहीं दिए हुए तो हम क्या कर लेंगे, 3 ज़ीरोज़, 500,000। इसमें भी सिर्फ 100,000 उन्होंने प्लेस वैल्यू हमें दी है और बाकी ज़ीरो ज़ीरो और जो वंस वाला हाउस है वो भी हमारा ज़ीरो हो जाएगा। तो इस तरह देखें हम लोगों ने बहुत ध्यान से इन हाउसेस को कंप्लीट करना है। बहुत से बच्चे इस क्वेश्चन को कैसे लिखते हैं, 2 बिलियन 500,000, that's it, जो कि गलत है। मैंने अभी समर वर्क भी जब आप लोगों का चेक किया था उसमें भी आप लोगों को ये क्वेश्चंस दिए हुए थे और मेजॉरिटी ने, जिन्होंने तो खुद क्वेश्चंस किए हुए थे, बहुत से बच्चों ने तो, अ, पीछे से आंसर्स देख के लिख दिया हुआ था, लेकिन मेजॉर जिन्होंने पीछे से आंसर नहीं देखा और उन्होंने खुद सॉल्व करने की कोशिश की तो उन्होंने इस तरह लिख दिया हुआ था। तो ये बिल्कुल गलत है, 2 बिलियन 500,000 ऐसे नहीं लिखना, हमने हाउस के मुताबिक लिखना है और हाउस के साथ साथ रूम्स को भी देखना है कि हमारे सारे रूम्स पूरे हो रहे हैं या नहीं। अगर आप इसको 2 बिलियन इधर कहीं ज़ीरो एक कम आपका मिलियन का हो गया या 500,000 आप ऐसे लिख रहे हैं तो भी गलत है। ठीक, आपने पूरे 1 2 3 4 4 हाउसेस एंड रूम्स पूरे चेक करने हैं। ठीक, सो, अ, मैंने आ, मैं अब आपको थोड़े से प्रैक्टिस क्वेश्चंस दूंगी, आपने उन क्वेश्चंस को, अ, सॉल्व करना है, उनकी प्रैक्टिस करनी है। Thank you.